दोस्तों, किसी भी बाइक्स एंड स्कूटर को चलाने में आपको Driving licence की ज़रूरत पड़ती है। यहाँ तक कि electric scooter को भी चलाने पे आपको Driving licence और Registration की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन कुछ कुछ ऐसा electric scooter है जिसको चलाने में आपको कोई भी Driving licence and Registration की ज़रूरत नहीं पड़ती है। दोस्तों, आज के इस Video में हम लोग जानेंगे ऐसी 5 electric scooter के बारे में जिसको खरीदने पर और चलाने में आपको कोई भी Driving licence की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। साथ ही साथ जानेंगे स्कूटर की मेन मेन फीचर्स और ऑनरोड प्राइस के बारे में। दोस्तों, इंडियन टू व्हीलर रूल्स के मुताबिक जिन बाइक्स एंड स्कूटर्स में 25 kmph तक का ही टॉप स्पीड है, यानी कि मैक्सिमम स्पीड है 25 kmph, उन सारे स्कूटर्स एंड बाइक्स में Driving licence and Registration की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं उन 5 electric scooter के बारे में।
तो दोस्तों यहाँ पर फर्स्ट electric scooter की अगर बात की जाए तो वो है ओकिनावा R30। दोस्तों इस electric scooter में भी आपको Driving licence and Registration की ज़रूरत नहीं है। स्कूटर में आपको 25 kmph का टॉप स्पीड देखने को मिलता है। दोस्तों स्कूटर की बाकी स्पेसिफिकेशंस एंड फीचर्स की अगर बात की जाए तो स्कूटर में आपको 250 वाट BLDC motor देखने को मिलता है। 1.4 kWh का लिथियम आयन बैटरी स्कूटर में दिया गया है, जिसको चार्ज करने में आपको 4 से लेकर 5 घंटे तक का टाइम देना पड़ेगा। इसके साथ साथ स्कूटर में आपको ऑटो कार्ड चार्जिंग का फंक्शन भी देखने को मिल जाता है। ओवरऑल ड्राइविंग रेंज की अगर बात की जाए तो इस स्कूटर को आप एक बार फुल चार्ज करने पर 60 किलोमीटर तक रन करवा सकते हैं। अब दोस्तों स्कूटर की प्राइस की अगर बात की जाए तो इस स्कूटर का एक शोरूम प्राइस है 58,900 रुपीज़ दिल्ली शोरूम के हिसाब से। दोस्तों लिस्ट में सेकंड स्कूटर की अगर बात की जाए तो वो है Hero electric two wheeler company का ऑप्टिमा एलेक्स। दोस्तों ये स्कूटर इंडिया में काफ़ी ज़्यादा फेमस है। स्कूटर में भी आपको Driving licence and Registration की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। स्कूटर में आपको 250 वाट का BLDC motor देखने को मिल जाता है। 48V 20Ah का लीड एसिड का बैटरी स्कूटर में दिया गया है। स्कूटर को एक बार फुल चार्ज करने पर आप 50 किलोमीटर तक रन करवा सकते हैं। इसी के साथ साथ स्कूटर की फीचर्स की अगर बात की जाए, स्कूटर में आपको LED headlamp, USB mobile charging का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। दोस्तों स्कूटर की प्राइस की अगर बात की जाए तो Hero electric Optima LX model का एक शोरूम प्राइस है 51,440 रुपीज़ दिल्ली शोरूम के हिसाब से। दोस्तों लिस्ट में थर्ड electric scooter की अगर बात की जाए तो वो है ओकिनावा लाइट। दोस्तों इस electric scooter में भी आपको Driving licence and Registration की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि स्कूटर का टॉप स्पीड भी आपको 25 kmph का प्रोवाइड करवाता है। दोस्तों स्कूटर की फीचर्स एंड स्पेसिफिकेशंस की अगर बात की जाए तो स्कूटर में आपको 250 वाट का BLDC motor के साथ साथ 1.25 kWh का लिथियम आयन बैटरी देखने को मिल जाता है, जिसको चार्ज करने में आपको 4 से लेकर 5 घंटे तक का टाइम देना पड़ेगा। स्कूटर को आप एक बार फुल चार्ज करने पर 60 किलोमीटर तक रन करवा सकते हैं। स्कूटर में आपको LED DRL headlamp के साथ साथ काफ़ी अच्छा स्टाइलिश लुक देखने को मिल जाता है। दोस्तों स्कूटर की प्राइस की अगर बात की जाए तो ओकिनावा लाइट electric scooter का एक शोरूम प्राइस है 66,900 रुपीज़ दिल्ली शोरूम के हिसाब से।
लिस्ट की नंबर 4 electric scooter की अगर बात की जाए जिसमें आपको Driving licence and Registration की ज़रूरत नहीं पड़ती है, वो है एम्पायर रियो इलाइट। दोस्तों इस electric scooter में आपको 250 वाट का BLDC motor देखने को मिलता है। स्कूटर में आपको 48V 24H का lead acid and lithium ion का बैटरी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इस स्कूटर को आप एक बार फुल चार्ज करने पर 65 किलोमीटर तक रन करवा सकते हैं। स्कूटर में आपको LED headlamp, tail lamp देखने को मिल जाता है। स्कूटर की टॉप स्पीड की अगर बात की जाए 25 kmph का टॉप स्पीड स्कूटर प्रोवाइड करवाता है। अब दोस्तों स्कूटर की प्राइस की अगर बात की जाए तो एम्पायर रियो इलाइट का जो लीड एसिड का वेरिएंट है जिसका प्राइस है 42,990 रुपीज़। लिथियम आयन वेरिएंट का एक शोरूम प्राइस है 59,900 रुपीज़ दिल्ली शोरूम के हिसाब से। दोस्तों लिस्ट का number 5 and last electric scooter की अगर बात की जाए जिसमें आपको Driving licence and Registration की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, वो है टेको इलेक्ट्रा इमर्ज। दोस्तों इस स्कूटर में आपको high speed and low speed दोनों वेरिएंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। लो स्पीड का स्पेसिफिकेशन एंड फीचर्स की अगर बात की जाए तो स्कूटर में आपको 250 वाट BLDC motor के साथ साथ 60 वोल्ट 30 H का lithium ion and lead acid का बैटरी देखने को मिलता है। दोस्तों इस स्कूटर को आप एक बार फुल चार्ज करने पर 100 किलोमीटर तक रन करवा सकते हैं। दोस्तों स्कूटर की फीचर्स की अगर बात की जाए तो स्कूटर में आपको LED headlight, tail light, mobile charging का ऑप्शन के साथ साथ सेंटर लॉकिंग सिस्टम का भी ऑप्शन स्कूटर में दिया गया है। स्कूटर का टॉप स्पीड की अगर बात की जाए 25 kmph का टॉप स्पीड स्कूटर में आपको देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों स्कूटर की प्राइस की अगर बात की जाए तो स्कूटर का ऑन रोड प्राइस है 68,270 रुपीज़ दिल्ली शोरूम के हिसाब से।